नमस्ते स्वागत है आपका हमारे सेनल ब्राइट फ्यूजर में ये दिनांक उन्निस साथ दो हजार रिकिस का ग्रह कारी है कक्सचे के लिए अध्याय का नाम है क्या कब कहां और कैसे बढ़ते हैं पहले प्रश्ण की और एक इतियास से क्या अभिप्राय है उत्तर बीती हुई गटनाओं का एक महत्पुन वर्णन इतियास कहलाता है प्रश्ण संख्या दो अतीत की अध्यन से हमें किस किस प्रकार की जानकारी प्राप्त हो सकती है इसका उत्तर है इतियास से अतीत की गटनाओं वे तथ्यों के बारे में जान पाते हैं युग विसेश और गटना इस्तल के अवसेश प्राप्त होते हैं अतीत का अध्यन हमें वर्तिमान और भविस्य के बारे में मार्गदर्शन दे सकता है प्रश्न संख्या तीन आधि मानों का निवास भारतिय उप महाद्वीप में कहां कहां देखने को मिलता है बताईए आधि मानों का निवास भारतिय उप महाद्वीप में नर्मदा नदी के तट पर सिंदुवे गंगा तता इनकी सायक नदियों के किनारे उत्तर पश्चिम के सुलेमान और मद्दे भारत के विंदे में पहाडियों में देखने को मिलता है या चार उप महाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में मानोदारा ब्रह्मन अत्वा यात्राएं क्यों की जाती है इसका उत्तर है प्राकरतिक आपताओं के कारण बारिक और धार्मिक कारणों के कारण दूसरे सेत्रों पर विजय प्राप्ते करने हिस्तू रोचकिस्तानों को देखने हिस्तू व्यात्राएं की जाती है प्रश्न संक्या 5. पांडू लेपियों अभिलेखों को अंतर सही दिस्पस्ट करें। उत्तर पांडू लेपियां ताड के पत्ते को काट कर तथा बूर्ज पेड की चाल पर हातों से लिखी जाती है। अभिलेख पत्थर या धातू जैसी कठोर सतों पर उत्गरिण किया जा सकता है हमने पांचों प्रश्ण पूर्ण कर लिए हैं अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो को अंत तक देखने के रापका धन्यवाद